Hello dear students, welcome to the English classes of Sajid sir. Dear students, आज की वीडियो क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है और आज की वीडियो में अपन एक Accidental report सीखने वाले हैं। इससे पहले बच्चों अपन Report on event सीख चुके हैं। Report on event से रिलेटेड पाँच छः वीडियोस भी मैं यूट्यूब पे अपलोड कर चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपने उन सभी वीडियोस को वॉच कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को वॉच नहीं किया है तो उन सभी वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहाँ से आप एक एक वीडियो को वॉच कर सकते हो। तो बच्चों आज की वीडियो के बारे में चर्चा करें तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि रिपोर्ट है वो दो प्रकार की होती है। एक होती है Report on event, event से संबंधित जो अपन कर चुके हैं, और एक दूसरी जो रिपोर्ट है वो है Accidental report, दुर्घटना वाली रिपोर्ट जो अपन आज से स्टार्ट कर रहे हैं। और एक बच्चों आपके जो सिलेबस में है वो है Factual Description। तो कहने का मतलब यह है बच्चों कि अब की बार नए ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग एग्ज़ाम के अंदर रिपोर्ट में तीन ऑप्शन दिए होंगे और तीन में से आपको एक करना होगा और ये पाँच नंबर का होगा। तीन ऑप्शन में जो क्वेश्चन पूछे जाएँगे वो कहाँ कहाँ से पूछे जाएँगे वो भी आप सुन लीजिए। पहला जो क्वेश्चन होगा वो Report on event से रिलेटेड होगा, जो अपन Report on event को अच्छे से समझ चुके हैं कि कोई भी Report on event आ जाए तो आप किस तरह से लिखोगे, ये अपन अच्छे से यानी समझ चुके हैं। वीडियोज़ मेरे यूट्यूब पे पड़ी हुई है, आप वहाँ से उन वीडियोज़ को देख सकते हो। और उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन आएगा वो पूछा जाएगा Accidental report। अब एक्सीडेंटल दुर्घटना वाली रिपोर्ट कोई भी हो सकती है, ए house on fire हो सकता है, रोड एक्सीडेंट हो सकता है, ट्रेन एक्सीडेंट हो सकता है, इससे रिलेटेड यानी कि एक दूसरा क्वेश्चन होगा। और तीसरा होगा वो होगा Factual Description। और ये Factual Description क्या होता है ये भी मैं आपको ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से करवाने वाला हूँ। तो बच्चों इस तरह से इन तीनों में से एग्ज़ाम में तीन दी होगी और आपको एग्ज़ाम में करना क्या होगा, एक करना होगा। तो आज जो अपन सीख रहे हैं वो Accidental report सीख रहे हैं और उसका टाइटल क्या रहने वाला है, ए house on fire. तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप कोई भी रिपोर्ट करें एग्ज़ाम के अंदर नए पेज से करना है और ऊपर ही ऊपर आप टाइटल कैपिटल लेटर में क्या डालोगे, यानी जिस भी टॉपिक पे आप रिपोर्ट लिख रहे हो वो लिख दीजिए। ये आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इससे पहले अपन रिपोर्ट सीख चुके हैं। तो देखिए अपन ने टाइटल डाला है a house on fire, capital letter में लिख दीजिए एक घर में आग लग जाना। उसके जस्ट नीचे वाली लाइन में आप क्या लिखोगे, रिपोर्ट जो लिख रहा है वो अपना नाम लिखेगा, जैसे साजिद, कोमा लगाइए, और वह कौन है Sajid, reporter of T O I.
मतलब टाइम्स ऑफ इंडिया, मतलब जिस न्यूज़पेपर का रिपोर्टर है वो क्या करेगा, अपना न्यूज़पेपर का नाम लिख देगा। जैसे साजिद रिपोर्टर ऑफ राजस्थान Patrika, Sajid reporter of Times of India. तो ये आपको लिखना ज़रूरी है। अब देखिए बच्चों, आप कैसे स्टार्ट करोगे। अब यहाँ पे आप पैलेस नेम लिखोगे, जिस जगह की रिपोर्ट है उस जगह का आप नेम लिखोगे। जैसे बाडेट, और बाडेट कहाँ पड़ता है, झुंझुनू में। कोमा लगाइए और कितने तारीख को रिपोर्ट लिखी जा रही है, जिस तारीख को रिपोर्ट लिखी जा रही है वो तारीख लिखिए, जैसे तेईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस, और इसके आगे डैश लगाइए और इसके आगे से अब आप क्या कर दीजिए, रिपोर्ट शुरू कर दीजिए। तो देखिए आप किस तरह से स्टार्ट करोगे। सबसे पहले टाइटल लिखा, उसके बाद यानी जो रिपोर्ट लिख रहा है वो अपना नाम और रिपोर्टर किसका है वो लिखोगे, और पैलेस नेम जहाँ की रिपोर्ट है, कोमा लगाइए और तेईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस मतलब रिपोर्ट लिखे जाने की तारीख। अब देखिए पास्ट में आप रिपोर्ट ये लिखोगे तो लास्ट संडे, पिछले संडे को a house was on fire, एक घर में क्या लग गई, आग लग गई। मैनी पीपल गैदर देयर, और वहाँ बहुत सारे लोग एकत्रित हो गए। सम पीपल वर क्राइंग, कुछ लोग क्या कर रहे थे, रो रहे थे यानी चीख रहे थे। एंड सम वर रनिंग, यानी कुछ दौड़ रहे थे। हेयर एंड देयर, इधर उधर, मतलब घर में आग लग गई तो वहाँ कैसा दृश्य था, कुछ लोग यानी कि चिल्ला रहे थे, रो रहे थे, कुछ लोग यानी कि रनिंग हेयर एंड देयर, इधर उधर दौड़ रहे थे। देयर वर हाई फ्लेम्स, वहाँ ऊंची लपटें थी, मतलब आग की लपटें क्या थी, हाई थी। There was dark and thick smoke, वहाँ अंधेरा था या काला एंड थिक स्मोक, मोटा यानी कि बहुत ज़्यादा यानी कि धुआं था। There were cries and shrieks, वहाँ चीखने और चिल्लाने की यानी कि वहाँ आवाज़ें आ रही थी, चीखने और रोने की आवाज़ें आ रही थी। Some people were bringing water, और वहाँ का दृश्य क्या था जहाँ आग लगी हुई थी, कुछ लोग क्या कर रहे थे, ब्रिंगिंग वाटर, पानी ला रहे थे। दे वर थ्रोइंग वाटर, और वे क्या कर रहे थे, पानी को थ्रो कर रहे थे, फेंक रहे थे ऑन द फायर, किसके ऊपर, आग के ऊपर। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद, पुलिस आल्सो रीच देयर, वहाँ कौन पहुँची, पुलिस भी यानी कि पहुँच गई। The fire brigade also arrived there, और जो फायर ब्रिगेड वाले थे, फायर ब्रिगेड थी वो भी वहाँ पहुँच गई। The fireman ran into the house, और जो फायरमैन थे, फायर ब्रिगेड वाले, आग बुझाने वाले व्यक्ति, वो दौड़े इनटू द हाउस, कहाँ, घर के अंदर। और घर के अंदर जैसे ही फायरमैन है वो दौड़ के जाते हैं तो दे ब्रोट, वे ले करके आए ए चाइल्ड, एक बच्चे को, एंड एन ओल्ड वुमेन, एक वृद्ध महिला को, आउटसाइड, बाहर। तो कहने का मतलब क्या है, वे घर दौड़, घर के अंदर दौड़े और घर से किसको यानी कि बाहर लेकर के आए, एक बच्चे को और एक वृद्ध महिला को बाहर लेकर के आए। They were sent to hospital, और उन दोनों को कहाँ भेज दिया गया, यानी हॉस्पिटल भेज दिया गया। The fire brigade control the fire, और जो फायर ब्रिगेड थी उन्होंने कंट्रोल किया, अग्निशामक यंत्र था उसने कंट्रोल किया फायर को इन टू आवर्स, दो घंटे में यानी आग को काबू कर लिया। एवरीवन थैंक्ड गॉड, सबने किसको धन्यवाद दिया, गॉड को, भगवान को यानी कि धन्यवाद दिया। दैट नो वन डाइड, कि कोई यानी उसमें मारा नहीं गया। तो बच्चों इस तरह से यानी कि आप क्या कर सकते हो, ए house on fire की रिपोर्ट है वो लिख सकते हो, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you very much.